हेलो गाइस, एक बहुत बड़ी खबर आई है जिसके वजह से दोस्तों Banking sector पे काफ़ी ज़्यादा दबाव देखा जा रहा है। अगर आज के डेट में हम देख लेते हैं दोस्तों निफ्टी के, ठीक है, निफ्टी के टॉप टेन अगर देख लेते हैं दोस्तों तो ये सारे लूजर्स में आए हैं और ये खबर की वजह से ही दोस्तों सबसे पहले हम फोकस करते हैं तो Bajaj finance, ठीक है, Bajaj finance है, उसके बाद इंडसइंड बैंक है, kotak बैंक है, Axis बैंक है और HDFC है दोस्तों, ICICI है। तो ये सारे स्टॉक में आज के डेट में गिरावट क्यों देखी गई है, और वो भी अगर आप देखोगे तो लगातार दोस्तों four percent, three percent, four percent, three percent की गिरावट, मतलब बहुत बड़ी गिरावट देखी गई है दोस्तों। इसके पीछे दो बहुत बड़ी खबर है दोस्तों। मोनेटरी के न्यूज़ के बारे में तो आपको काफ़ी पहले पता भी होगा, लेकिन आज के डेट में क्या चल रहा है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। और अभी ठीक है, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं फिफ्टीन मिनट्स अगो, मतलब कि देखिए अभी जो है, अभी दोस्तों सेवन ओ क्लॉक हो रहा है दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं फिफ्टीन मिनट्स पहले एक न्यूज़ आया है और उसके बाद यहाँ पर देखना चाहते हो तो फिफ्टी फाइव मिनट्स अगो एक न्यूज़ आया है। और यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि दोस्तों Supreme Court should not meddle with loan moratorium, मतलब कि दोस्तों जो लोन मोनेटोरियम है उसमें बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट, देखिए काफ़ी बार सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई मोनेटोरियम के लिए क्या कर दिया जाए, जो ईएमआई है उसको एक्सटेंड कर दिया जा रहा है, ठीक है। अब ये जो पीरियड था दोस्तों कोरोना का टू मंथ, अब क्या हो रहा है कि कोरोना वायरस और भी तेज़ी से फैल रहा है, तो अब गवर्नमेंट ने क्या कर दिया और भी इसको क्या कर दिया गया है दोस्तों, वन मंथ के लिए एक्सटेंड कर दिया जा रहा है। एक एग्जांपल बोल रहा हूँ। और फिर कोरोना वायरस फैलते जा रहा है, फिर इसको क्या किया जा रहा है दोस्तों, वन या टू मंथ के लिए एक्सटेंड करते जा रहा है। तो बैंकों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है यहाँ पर, क्योंकि देखिए पहले यहाँ से यहाँ तक ही एक डब्बा बन रहा था, लेकिन अब यहाँ से देखिए दो डब्बा और बन गया, तो ये काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है। और आज के डेट में देखते हैं तो दोस्तों इसका कोई भी हल नहीं निकल पाया है। जैसे कि अब दोस्तों कैसे मोनेटोरियम का कोई भी हल नहीं है। यहाँ पर एक बहुत बड़ा अगर आप देखोगे तो दोनों साइड से जो मैंने दोस्तों एक बताया, दो साइड से यहाँ पर आपको लफड़ा देखने को मिल सकता है। जैसे कि देखिए ये जो न्यूज़ है दोस्तों दस घंटे पहले आया और यहाँ पर बताया जा रहा है कोरोना वायरस के अपडेट न्यूज़ बताया जा रहा है। यहाँ देखिए India see biggest jump in Covid nineteen, मतलब कि दोस्तों अभी, अभी के हिसाब से जो दिखा जा रहा है दोस्तों वो बिगेस्ट जंप है। और कितना विद इन ट्वेंटी फोर आवर, यहाँ देख सकते हैं विद इन ट्वेंटी फोर आवर कितना है दोस्तों नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड फोर। और कल को दोस्तों ये टेन थाउजेंड को भी पार कर देगा, टेन थाउजेंड को भी ये पार कर देगा दोस्तों। तो इतना स्पीड से बढ़ रहा है। अगर देखिए कोरोना वायरस पहले कैसे चलता था, पहले थ्री हंड्रेड के स्पीड से चलता था, ठीक है, सॉरी थ्री हंड्रेड के स्पीड से चलता था, फिर फाइव हंड्रेड के स्पीड से चलता था, और फिर दोस्तों थाउजेंड में आ गया, one thousand, two thousand, four thousand. और आज के डेट में अगर आप देखो तो ये दोस्तों डबल डिजिट में भी आने जा रहा है, टेन थाउजेंड के आसपास ये आने जा रहा। तो ये जो है बहुत बड़ा एक्सपेक्टेशन है, जब तक इसका कोई सोल्यूशन नहीं निकलेगा बैंक में आपको और भी गिरावट देखने को मिल सकता है। और गाइस पहले जब लॉकडाउन था, लॉकडाउन होने की वजह से दोस्तों क्या कोरोना वायरस कंट्रोल में था, थोड़ा बहुत तो कंट्रोल में था। पहले देखिए 2000 के लेवल पे दोस्तों ये कितने दिन तक, मतलब दो से तीन महीने तक रहा। लेकिन जैसे ही दोस्तों लॉकडाउन को आ, क्या किया जा रहा है, छूट दिया जा रहा है दोस्तों, लोग मतलब आज के डेट में अगर अपने घर के आसपास भी देखेगा तो न्यूज़ और जो खबर आ रही है दोस्तों बहुत तेज़ी से फैल रही है। और पहले अगर देखते हो तो एक कोरोना वायरस ये देखिए ये फ्लैट रेंज में चलता था, लेकिन अब ये जो कोरोना वायरस चल रहा है ये दोस्तों वर्टिकल में जा रहा है, देखिए वर्टिकल में जा रहा है ये सीधा। तो अब दुगनी स्पीड के साथ ये बढ़ रहा है दोस्तों, दुगनी स्पीड के साथ बढ़ रहा है, जिससे लोगों को और भी तकलीफ हो रहा है।
तो दोस्तों बैंकों में खबर ये आ रही है कि यहाँ पर देखिए सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि भाई आम आदमी को ईएमआई से मिली राहत, सही है। जो मान लीजिए कि जो आम आदमी है दोस्तों, डे टू डे ट्रांजेक्शन वाले हैं, उनको राहत दिया जा रहा है। अब यहाँ पर राहत दिया जा रहा है दोस्तों, तो है कि इसके बावजूद आपको यहाँ पर क्या, यहाँ पर आपको ये पे करना पड़ेगा, इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। तो फ़र्क क्या है दोस्तों, इंटरेस्ट दीजिए या ईएमआई दीजिए, आपको तो देना ही पड़ गया। तो इसी के बाद से दोस्तों यहाँ पर केस कर दिया गया है। तो अब कोर्ट क्या बोलता है, देखिए जब पूरा जजमेंट हो गया तो दोस्तों कोर्ट का कहना है कि देखिए ईएमआई जो है या जो भी इंटरेस्ट है, अब क्या है दोस्तों लॉकडाउन जब खत्म हो जाएगा तो मिलेगा। अभी देखिए क्या कर रहे थे गवर्नमेंट, रुक जाइए कलर चेंज कर लेते हैं। अब क्या है, यहाँ पर बोला जा रहा था कि ये जो कोरोना वायरस है ये फैलते जा रहा, मतलब तेज़ी से फैल रहा है, ठीक है, और ये रुकने वाला नहीं है। तो दोस्तों जितने भी बैंक है वो तो अपना काम कर रहे हैं ना, और जितने लोगों ने फिक्स डिपॉजिट करवाया होगा, मान लीजिए आपने फिक्स डिपॉजिट किया, अब आप तो बोलोगे कि भाई मुझे टेन परसेंट चाहिए, जो भी है दोस्तों, आप तो बोलोगे ना कि हाँ मेरा इंटरेस्ट कहाँ है, मैंने फिक्स डिपॉजिट किया था, तो बैंक बोलेंगे कि हाँ ये तो सही है, आपका फिक्स डिपॉजिट देना, लेकिन बैंकों के लिए क्या, बैंकों को नुकसान हो रहा है, दो लाख करोड़ का जो है बैंकों को नुकसान हो रहा है, अब उनको कौन भरपाई करेगा। तो दोस्तों अब गौर ये जो है कि ये बोला है सुप्रीम कोर्ट ने बताया है कि अब लोगों को ईएमआई देना पड़ेगा, लेकिन हाँ दोस्तों लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद जो इतना देखिए, ये जो मान लेते हैं कि दोस्तों ये देखिए वन, एक मिनट थोड़ी थोड़ी सही से समझा देता हूँ, ठीक है। अब देखिए मान लेते हैं एक छोटे छोटे ये लॉकडाउन बना लेते हैं, ये लॉकडाउन फर्स्ट था, ये लॉकडाउन सेकेंड, ठीक है, ऐसे कर करके दोस्तों बहुत सारे लॉकडाउन आए। अब लोगों को क्या किया जा रहा है, रिलीफ दिया जा रहा है, क्योंकि वो काम नहीं कर रहे हैं, छोटे लोग हैं तो उनको घर चलाने के लिए पैसा नहीं है। तो अब गवर्नमेंट ने क्या बोला, ये जो लॉकडाउन है वन टू थ्री फोर, चाहे जितने भी लॉकडाउन है, यहाँ पर पहले उनको माफ़ किया जा रहा था, लेकिन अब उनको माफ़ नहीं किया जाएगा। अब ये देखिए जब यहाँ से लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा, यहाँ पर देखिए एक बार तो ख़त्म होगा लॉकडाउन, ठीक है, तो जिस दिन ख़त्म होगा लोगों को ये सारा पे करना पड़ेगा, ये सब उनको पे करना पड़ेगा, आज नहीं लेकिन धीरे धीरे उनको आने वाले दिनों में पे करना पड़ेगा। इससे क्या होगा दोस्तों, बैंकों को थोड़ा रिलीफ मिलेगा, इनसे उनको पता चलेगा ठीक है जो पैसे मुझे आज मिलने वाले थे वो नहीं मिलेंगे अभी, लेकिन आने वाले दिनों में मुझे मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों अगर गवर्नमेंट पब्लिक को राहत दे देती है तो बैंकों के यही सोचना पड़ेगा कि मुझे लॉस हो गया, लॉस हो गया, बैंक यही सोचेगी और दोस्तों अपने बैलेंस शीट में यही दिखाएगी कि मुझे जो है इतना का लॉस हो चुका है, जिससे आपको भी शेयर मार्केट में नुकसान देखने को मिल सकता है। क्योंकि यहाँ पर देखिए दोस्तों चार्ज किया जा रहा था, इंटरेस्ट चार्ज किया गया था, ठीक ना, तो ये सही नहीं था। Charging interest during moratorium is issue, तो ये जो सही नहीं था पब्लिक के लिए, क्योंकि मोनेटोरियम को भी क्या कर दिया गया दोस्तों, यहाँ पर राहत दिया गया और ऊपर से उनसे इंटरेस्ट लिया जा रहा, तो ये सही नहीं था। इसीलिए दोस्तों सुप्रीम कोर्ट में केस गया है और लगभग अगर आप देखोगे तब निफ्टी तीन, तीन या चार, मतलब काफ़ी दिनों से दोस्तों निफ्टी ऊपर से ऊपर जा रहा था और आज के डेट में थोड़ी बहुत गिरावट हुई है, तो यही केस की वजह से यहाँ पर गिरावट हुआ। अब देखिए यहाँ पर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन अराइज होता है, क्या क्वेश्चन अराइज होता है कि कोरोना वायरस अभी भी फैलते जा रहा है, ठीक है, कोरोना वायरस अभी भी फैलते ही जा रहा है, ये अपना जो दोस्तों एक एक घर है जो बनाते जा रहा है और इसका कोई भी लिमिट नहीं है और तेज़ी से फैल रहा है। अब तो बैंकों में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये आ गया है कि कोरोना वायरस तो फैल रहा है, ठीक है, लॉकडाउन वहाँ का वहाँ ही रहेगा, मान लेते हैं धीरे धीरे अगर लॉकडाउन को खोलते भी हैं तो काफ़ी ज़्यादा टाइम हो जाएगा और उनको एक भारी नुकसान का सामना करना पड़ जाएगा दोस्तों। इतना लंबा उनको जो है नुकसान का सामना करना पड़ जाएगा, जिससे आने वाले दिनों में और भी तबाही देखने को मिल सकती है और बैंक लोन देने में घबराएंगे। और जहाँ तक दोस्तों ट्वेंटी लाख करोड़ का जो ये दिया गया था, राहत दिया गया था, वो मार्केट के फेवर में नहीं आया है, वो सफिशियंट नहीं था। और जितने भी दोस्तों हमारे रेटिंग एजेंसी है उन्होंने भी बोला है कि इंडिया के जो अभी इकोनॉमिक है वो और भी नीचे जा सकती है। अब इतनी बड़ी समस्या थी दोस्तों, यहाँ पर बताया जा रहा था कि सिक्स मंथ के लिए आपको जो है दोस्तों मोनेटरियम के लिए क्या किया जाएगा, रिलीफ दिया जाएगा, ठीक है, मतलब कि आपको नहीं पे करना। लेकिन अगर हम ऐसा करते हैं, सोचिए सिक्स मंथ में बैंकों को कितना बड़ा नुकसान हो जाएगा, मतलब कि दोस्तों हाफ ईयर हम बोल सकते हैं, हाफ ईयर। तो दोस्तों आधे साल का मतलब जो हाफ ईयर उनमें बैंकों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा, दो लाख करोड़ का जो है नुकसान हो सकता है दोस्तों। One percent of GDP, national GDP का जो है इतना बड़ा अमाउंट जो है उनको नुकसान होते हुए दिखेगा। तो बैंकों को ये कोई छोटा मोटा ये लॉस नहीं हो रहा है। इस वजह से दोस्तों आपको Banking sector में ज़्यादातर और फाइनेंस सेक्टर में ज़्यादातर आपको गिरावट देखने को मिला है। अब इसी की वजह से यहाँ पर बताया गया दोस्तों कि सुप्रीम कोर्ट ने फाइनेंस मिनिस्ट्री से, ठीक है दोस्तों, तो फाइनेंस मिनिस्ट्री से यहाँ पर पूछा गया है क्योंकि यहाँ पर बहुत बड़ी समस्या क्रिएट हो रही है, तो सबसे पूछना है किसको राहत दिया जाए। Banking sector अलग है और जो कॉमन मैन मान लीजिए जो छोटे लोग हैं उनको भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, तो दोनों का क्या करना पड़ेगा, हमें बैलेंस करना पड़ेगा दोस्तों, दोनों को बैलेंस करना पड़ेगा ताकि सही से दोनों रहे। अगर मान लीजिए एक साइड, अभी देखिए ये बैंक है, ये बैंक है दोस्तों और ये पब्लिक है। अगर पब्लिक को राहत देना है तो दोस्तों बैंक में प्रॉब्लम होगा, बैंक डूब जाएगी, ठीक है। अगर दोस्तों बैंक को राहत देते हैं तो दोस्तों पब्लिक को नुकसान होगा। और दोस्तों ये नुकसान हो क्यों रहा है, ये कोरोना वायरस की वजह से नुकसान हो रहा है, ठीक है, ये कोरोना वायरस की वजह से नुकसान हो रहा है। तो ये सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है ये है दोस्तों, अगर इसका सॉल्यूशन निकल जाएगा तो बैंकों को भी रिलीफ मिल जाएगा और जो पब्लिक है वो भी सही से आने वाले दिनों में जो ई एम आई है या इंटरेस्ट है वो पे करना स्टार्ट कर देगी। तो आपको जो है Banking sector में या फाइनेंस सेक्टर में अच्छी खासी आपको लंबी तेजी भी देखने को मिलेगी। तो ये जो सिचुएशन क्रिएट, ये जो सिचुएशन दोस्तों अभी क्रिएट हो रहा है, यहाँ पर हमें थोड़ा बहुत नज़र डालना ज़रूर चाहिए। तो दोस्तों फाइनली ये कंक्लूज़न आता है कि ये कहना मुश्किल है कि किसको रिलीफ दिया जाए, पब्लिक को या बैंक को, क्योंकि यहाँ पर जो बीच में प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन नहीं निकल पा रहा, वो है दोस्तों कोरोना वायरस। जिस स्पीड से ये बढ़ रहा है वहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा जो है प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, ठीक है। तो सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है दोस्तों कोरोना वायरस, जब तक ये सही नहीं हो जाता, अगर हम मान लीजिए मान लेते हैं मोनेटोरियम को और सिक्स मंथ, अभी सिक्स मंथ है, प्लस सिक्स मंथ और कर देते हैं वन ईयर के लिए, तो भी क्या सही हो जाएगा? सब कुछ नहीं हो पाएगा। जब तक दोस्तों कोरोना वायरस का इलाज नहीं होगा ये समस्या चलती रहेगी, बैंक भी प्रॉब्लम में रहेंगे और जो पब्लिक है उनको भी प्रॉब्लम होगी। तो मुझे लगता है Banking sector से दूर रहिए। और हाँ दोस्तों, मैंने ये वीडियो जब बना रहा हूँ तो मैंने पार्ट वन लिखा है ये साइड में और पार्ट टू लिखा है। तो पार्ट वन साइड में मैंने जो लिखा है दोस्तों वो अच्छे वाले स्टॉक है, अगर आपने उसमें खरीदा है तो आपको बिल्कुल वेट करना है। आप याद कीजिए जब ICICI Bank दोस्तों जब भी गिर रहा था मैं आपको बोल रहा था वेट कीजिए, लगभग दोस्तों वो थ्री हंड्रेड का लेवल तोड़ा था तो भी मैंने आपको बोला था कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, और वो थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का। तो देखिए देखो बैंक खराब नहीं है, देखिए जैसे ICICI Bank में गिरावट हुआ, वो वैसे वैसे वो रिकवरी भी हो रहा था, लेकिन क्या करें, जो समस्या वो खत्म नहीं हो रही। तो दोस्तों मैंने जो पार्ट वन में जितने भी स्टॉक लिखे हैं, जैसे कि kotak है और फेडरल बैंक भी थोड़ा थोड़ा बहुत स्ट्रांग है दोस्तों, और kotak है और HDFC है और ICICI Bank है दोस्तों। तो ऐसे बैंक जो बहुत अच्छे हैं, अगर इनमें आप पैसा लगाए हो तो मैं आपको बोलूँगा होल्ड कर सकते हैं, सही है। लेकिन दोस्तों ये साइड जो मैंने आपको बोला, देखिए पहले Bajaj finance, देखिए Bajaj finance में अगर ऐसा न्यूज़ आता है तो गिरावट हो सकता है दोस्तों, क्योंकि यही उसका प्रॉब्लम है, ईएमआई नहीं मिल पा रहा। और जितने भी तरह दोस्तों IDBI, IDFC first bank, ये जो है एक्सिस बैंक, ये सब में आपको ज़्यादातर वीकनेस देखने को मिलती है। आप याद रखिए जब भी दोस्तों Market में गिरावट होता है Banking sector में, तो ये जो मैंने पार्ट टू में लिखा दोस्तों, इधर बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। एक्सिस बैंक देखिए बहुत ज़्यादा गिरता है, Bajaj finance गिरता है तो दोस्तों वो भी ज़्यादा गिरता है, IDFC bank, ऐसे स्टॉक पे तो मैं बोलूँगा आप अच्छी स्टॉक में पैसा लगाइए। और दूसरी बात, Banking sector से थोड़ा Banking sector को अवॉइड कीजिए प्लीज़, ठीक है। तो दोस्तों अब देखिए बात पे देखिए, अगर आपको डीमैट अकाउंट ओपन करने में कोई तकलीफ हो रही है तो आप अपना डीमैट अकाउंट दोस्तों एंजल ब्रोकिंग में खोल सकते हैं। यहाँ पर आपको बिल्कुल जीरो रुपीज़ चार्ज लिया जाएगा दोस्तों। और यहाँ पर अगर आप इंटरडे करते हो तो भी आपको ट्वेंटी रुपीज़ काटा जाएगा, जहाँ हर जगह लगता है ट्वेंटी रुपीज़। और आपको यहाँ इन्वेस्टमेंट बिल्कुल फ्री है दोस्तों। यहाँ पर आपको एक सपोर्ट दिया जाता है कि बहुत सारे जो नए लोग होते हैं वो लॉस मेकिंग कंपनी में पैसा लगा देते हैं, जिससे उनको भारी नुकसान का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों यहाँ पर एंजल ब्रोकिंग के साइड से आपको सपोर्ट दिया जाएगा और बताया जाएगा दोस्तों, आप जब यहाँ पर ये कर लोगे, अपना डीमैट अकाउंट ओपन करोगे, ऑटोमेटिक दोस्तों आपका नंबर वहाँ रजिस्टर हो जाता है और आपको सपोर्ट दिया जाता है कौन सा स्टॉक आपको खरीदना है या नहीं खरीदना है करके। तो डीमैट अकाउंट अगर आपको खोलना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके वहाँ से आप ओपन कर सकते हैं बिल्कुल। और दोस्तों फाइनली कंक्लूजन में आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब तक कोरोना वायरस है तब तक दोनों साइड प्रॉब्लम है, तो Banking sector को अवॉइड कीजिए और फार्मा, केमिकल ऐसे स्टॉक में निवेश कीजिए। Thank you दोस्तों, मिलते हैं आने वाले नेक्स्ट वीडियो में।